प्यारे प्यारे बच्चों, ये कहानी है एक बुद्धिमान राजा और संत की दो अंगूठियों की, जिसका नाम है समय ये भी निकल जाएगा। तो चलिए बच्चों, अब इसी कहानी का दूसरा भाग शुरू करते हैं। अब तो दिन पर दिन वह राजा बड़ा ही प्रसिद्ध होता जा रहा था। अब उसने जनता की आज्ञा से आतंकी और दुष्ट राजाओं को पराजित करके न्यायप्रिय शासन स्थापित कर दिया था। इस कारण उस राजा की प्रसिद्धि दुनिया भर में फैल गई थी और राज्य का विस्तार होता चला गया। अब आम नागरिक राजा को भगवान का अवतार कहने लगे। एक दिन जब राजा अपने सिंहासन पर बैठे हुए थे तो अचानक ही उनके मन में विचार आया कि अब यह तो सफलता का शिखर है, अब क्या किया जाए। तभी राजा को उस संत की बात फिर से याद आई। तो राजा ने उस दूसरी अंगूठी का पत्थर हटाया और देखा तो उसके नीचे भी एक संदेश लिखा था, यह समय भी नहीं रहेगा। राजा तो बुद्धिमान था, वह तुरंत ही समझ गया कि अब आगे क्या करना चाहिए। अब राजा ने तुरंत ही अपने राज्य को छोटे-छोटे भागों में विभाजित किया और अच्छे और योग्य नागरिकों का चयन करके उनके हाथों में अपनी सत्ता सौंप दी, जिससे कि यदि वह इस दुनिया में ना रहे और यदि समय बदल जाए तो उसके राज्य का प्रशासन अच्छी तरह से चलता रहे। तो बच्चों, मोरल ऑफ द स्टोरी ये है कि हमें समय रहते ही अपने सारे काम कर लेना चाहिए, क्योंकि समय कभी नहीं रुकता। तो बच्चों, आपको ये कहानी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और हाँ, इस कहानी के बारे में अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर बताना। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। Okay, bye bye, take care.